Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और ये वीडियो मैंने वहीं से स्टार्ट किया है, कल जहाँ से मैंने एंड किया था। तो हम लोग खा रहे थे फुल्की गोलगप्पे। तो मतलब ये लेकर तो आए थे हम लोग चैलेंज के लिए, पर ऐसा कुछ हो नहीं पाया क्योंकि सर कार्तिक की तबीयत भी ठीक नहीं थी बीच में, अभी थोड़ा वो हो गया था, तो इस वजह से फिर हमने खाया नहीं। और मेरे भी व्रत वगैरह बार बार मतलब आ रहे थे, तो फिर नहीं हो पाया, मतलब दोनों तरफ से दिक्कत हो गई थी। तो अभी हम लोग खा रहे हैं। उसके बाद अभी कार्तिक का ट्यूशन का टाइम हो गया है, तो कार्तिक ट्यूशन जा रहा है क्योंकि अभी उसको चाय बिस्किट खाना था, लेकिन टाइम ही हो गया तो वो नहीं खा पाया। तो चलिए आगे वीडियो कंटिन्यू करते हैं। तो अभी देखिए यहाँ पर रात का टाइम है और यहाँ मैंने काम करना जो है वो स्टार्ट कर दिया है। अभी खाना बनाने में थोड़ा टाइम है, तो मैंने सोचा जब तक थोड़ा बहुत मैं कुछ कुछ क्लीनिंग कर लेती हूँ। तो ये मैंने एक लिक्विड बनाया है, मतलब ऐसे ही नॉर्मल सा, कोई मुझसे आता नहीं है ये लिक्विड बनाना। तो मैंने हल्का सा गर्म पानी किया है, बिल्कुल हल्का सा कि हाथ डुबो सकें। उसमें मैंने सर्फ डाल लिया है, थोड़ा सा निरमा और थोड़ा सा नमक और एक चम्मच विनेगर। तो ये इसलिए मैंने बनाया है क्योंकि जितने भी आ, आ, मतलब तेल से चिटके टाइप के चिकट जाते हैं ना, कुछ भी चीज़ है, हाँ, बॉटल वगैरह, तो उसको धुलने के लिए। तो यहाँ मेकअप का सामान भी इनमें भी ऐसे ही कुछ हो जाता है क्योंकि ये अब खुला रहता है दरवाज़ा और पर्दा भी, तो खाना बनाते हैं ना तो अंदर आ जाता है, तो इसमें इनमें भी हो गया है कुछ इस तरीके का। तो मैंने सोचा है शायद इससे छूट जाए, तो ये बहुत अच्छे से छूट गया और छूट रहा था और अच्छे से साफ़ हो गए। तो कार्तिक भी आ गया था और हम दोनों मिलकर यहाँ पर सफाई कर रहे हैं। मैं मतलब गीले कपड़े से पोंछ के देते जा रही हूँ और ये सूखे कपड़े से पोंछ के रखते जा रहा है। ये वाला एरिया भी साफ़ करने में ना कम से कम दो से तीन घंटा लग ही गया था, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें रहती हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा और टाइम लगता है। अच्छा, पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि क्लीनिंग वगैरह मतलब मन नहीं कर रहा था, तो सच में दिमाग जब डिस्टर्ब रहता है ना तो कुछ चीज़ करने का मन नहीं करता है। और मैंने अपनी कंडीशन बताई थी और मैं हमेशा ही आप लोगों से शेयर करती हूँ, चाहे वो अच्छा हो या बुरा, सुख हो या दुख, कुछ भी। तो जैसा जैसे मेरे साथ बीत रहा है, गुजर रहा है, तो मैंने आप लोगों से शेयर किया, अच्छा लग रहा। आ, तो फिर आप लोग कह रहे थे कि इसमें कौन सी नई बात है कि आप बिजली का बिल नहीं भरा, पानी का ये वो, मतलब बात वो नहीं है, भरते तो रहे लेकिन एकदम से आ गया रहा। पहले काम आता रहा ना, जैसे घर हमारा न्यू वाला बना है तब आ, मतलब नहीं आता था इतना, लेकिन जैसे ही घर बनाए हैं ना तो एक बहुत कुछ काम हुआ है मशीनों का, तो इस वजह से बिल बहुत सारा आ गया था। और उस टाइम ना पैसे की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, क्योंकि हमने घर ही बनवाया था तो उसमें भी पैसे कम पड़ गए थे। तो हमें फिर बहुत ज़्यादा मतलब कर्जा वर्जा लेकर फिर हमने सोचा अब करवा ही लेते हैं, इतना कर लिए तो इतना और कर ही लेते हैं, काम करते करते हम सब चुका लेंगे। तो कुछ इस तरीके की बात मतलब समय चल रहा था। साल भर बीत गए लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, ना ही मतलब अच्छे से हम लोग काम कर पाए। फिर बीच में मेरे ससुर जी की तबीयत ख़राब हो गई तो इस वजह से और ज़्यादा वो हो गया, तो छुट्टी पे छुट्टी लग गई मेरी एक से दो महीना। तो बस इसी वजह से बहुत सारी परेशानियाँ आ गई इकट्ठी सब।
हेलो एवरीवन, और देखिए ये वाला जो हम लोगों का ये जो एरिया है ना, ये वाला है ना, साफ़ कर दिया पूरा यहाँ की चीज़ें और यहाँ की तो ये रखी हुई है। और इतने ही काम को करने में पूरा दो घंटा लग गया, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, तो थोड़ा टाइम लग गया है छोटी छोटी और अच्छे से चमका दी कार्तिक ने बहुत अच्छे से। तो थोड़ा वो जो बनाया था ना लिक्विड मैंने, मतलब पानी के साथ ऐसे ही, उससे बहुत अच्छा साफ़ हो गया है। इतनी ज़्यादा धूल डस्ट और वो हो रहा था एकदम तेल जैसा चिपचिपा, तो उससे ना साफ़ हो गया। अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। और अभी ना अब दो घंटे हो गए और टाइम भी बहुत हो गया, सात बजे से बैठे थे हम लोग करने, नौ बज गए और अब खाना बनाने का टाइम हो गया क्योंकि अब देर हो रही है। तो अब जा रही हूँ मैं खाना बनाने, अब बाकी का काम कल करेंगे। तो अभी मैं दिखाती हूँ आप लोगों को पहले।
और यहाँ पर देखिए मैंने सारी चीज़ें क्लीन कर ली हैं अच्छे से। और आप भी कह रहे थे ना आप लोग कि ठीक है दी, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि क्लीनिंग हर साल की जाए, जब जैसा समय आता है वैसे ही कर लेना चाहिए। तो ऐसा मैं भी मानती हूँ और बिल्कुल सही कहा आपने। मन अच्छा हो और कंडीशन अच्छी हो और आ, मतलब उस तरीके का हो तो फिर सब अच्छा लगता है करने में, और नहीं है तो फिर कोई भी नहीं। लेकिन फिर वही वाली बात आ जाती है ना, फिर एक मन ये भी होता है अरे यार त्यौहार आया है, साल भर में तो आता है और उसमें भी अपन सफाई ना करें तो कैसा लगता है, मतलब लगता ही नहीं है कि त्यौहार वाला घर है। इसीलिए फिर मैंने सोचा चलो कर लेते हैं, धीरे धीरे सफाई कर लेते हैं।
हेलो गुड मॉर्निंग एवरीवन, और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। कल का वीडियो जो है ना मैंने रात को मतलब फिर काम वहीं छोड़ दिया था और हो ही नहीं पाया था और फिर खाना वाना बना के और फिर अभी आपसे मतलब कल रात से अभी मिल रही हूँ। तो अभी जस्ट मैंने कार्तिक का टिफ़िन बॉक्स जो है वो बना कर दिया है और पता है आज क्या ले गया कार्तिक? आज कार्तिक ले गया है लौकी की सब्ज़ी और पराठे। अभी ना वो अच्छे से ले जा रहा है, कोई भी सब्ज़ी मैं दे रही ना तो बहुत अच्छे से खा रहा है, सच में बड़ा अच्छा लगता है कि <laughs> सब्ज़ी खाना थोड़ी थोड़ी सीख रहा है। तो ये देखिए मैंने बहुत ही सिंपल सी बनाई है, मैंने अपने लिए भी थोड़ा सा नाश्ता निकाल लिया है। तो ये थोड़ा सा इस तरीके से बना दूँ ना, कुकर में बनाई है थोड़ा सा मैसी करके, मतलब अच्छी बनी थी पर मैंने चमचे से अच्छे से मैसी कर दी है तो इस तरीके की हो गई है। बहुत अच्छी मतलब जीरा के साथ तड़का लगा के और हरी मिर्च टमाटर डाल के सिंपल सी मैंने सब्ज़ी बनाई। बज गए हैं साढ़े सात। तो मैंने निकाल के रख दी, थोड़ी ठंडी हो जाएगी क्योंकि अभी तो मैं चाय पीऊँगी जब तक आधा घंटा हो ही जाएगा। तो फिर उसके बाद मैं एक आध एक आध पराठा मैं ले लूँगी। पता नहीं क्यों आजकल ना सुबह सुबह भूख लगती है तो थोड़ा ले लेती हूँ, तो मेरा नाश्ता हो जाता है। फिर इन, इनको भी आ, आ, दे देती हूँ वही दस साढ़े दस बजे करीब। तो ये सुबह से नहीं खाते हैं, ये दस साढ़े दस बजे तक खाते हैं। तो ये चाय पी लिए हैं और अभी किचन बहुत ज़्यादा वैसी पड़ी है, इसमें तो सब्ज़ी ही बनाई है तो ये रखी है। रात को ना इतने सारे बर्तन हो गए थे तो सारे बर्तन धुल के मैंने रात रख दिए हैं अभी बाहर, इनको जमाई नहीं और अभी मैं जमाऊंगी भी नहीं, पता है, क्योंकि आज से अब मैं क्लीनिंग करूँगी थोड़ा थोड़ा। मैं बर्तन यहाँ के बर्तन स्टार्ट करूँगी धुलना सबसे पहले, क्योंकि ये ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहती है। तो मैं सोच रही पहले इन्हीं को धुल के और अच्छे से सुखा के वहाँ रख दूँगी, ये वाला एरिया और ये वाला। बाकी ये अभी ये कल से करूँगी क्योंकि एक दिन और आ, ये लगेंगे, यहाँ का यहाँ की जो चीज़ है ना ये लगेंगी, तो ये बाद में करूँगी। बाकी बर्तन है ना जो मैं सारा कुछ धो के रख लूँगी, अंदर का भी थोड़ा थोड़ा हो गया है बस। अभी अब आ, सबसे मेन काम है पुताई करना, तो पेंट करना पड़ेगा। तो देखते हैं आज और कर लेते हैं और फिर उसके बाद देखते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, देखिए मैं हो गई हूँ तैयार और अभी बज गए हैं आठ, तो आठ बज गए हैं और अब मैं नाश्ता करूँगी थोड़ा सा, क्योंकि मैंने जो निकाल के रखा था ना तो मैंने खाया ही नहीं था और आ, बस तैयार हो गई हूँ। और अभी हम जा रहे हैं फिर कंपनी जा रहे हैं, तो वहाँ से आकर फिर काम में लग जाएंगे।
और अभी जो है वो नेक्स्ट मॉर्निंग हो गई है। मैं जा रही थी कंपनी तो मैं थोड़ा सा नाश्ता कर रही हूँ।
और आप लोगों का एक कमेंट आया था कि मुझे पापड़ में कितने पैसे मिलते हैं। इसका रिप्लाई मैं आप लोगों को कल की वीडियो में बहुत आ, मतलब अच्छे से और कल बता दूँगी तो आप लोग ना सुनकर ही हैरान हो जाएँगे। आपको यकीन नहीं होगा कि कितना मिलता है। तो कल का वीडियो ज़रूर देखिएगा और आज का वीडियो भी प्लीज़ अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो अभी ना मैं यहाँ पर नाश्ता कर रही हूँ कार्तिक का टिफ़िन देने के बाद आ, फिर सारे काम वाम कर लिए थे और नीचे थोड़ा ये रखे हैं ना कुछ तो ये कार्तिक की चीज़ें हैं कुछ उन डिब्बे वगैरह पता नहीं क्या क्या लेकर आए थे तो खेलने के लिए। बाकी काम मेरा हो गया था और मैं नाश्ता मैंने कर लिया था पराठा एक ले लिया था और थोड़ी सी लौकी की सब्ज़ी। सुबह मैंने वही बनाई है और इसके बाद यहाँ मेरे हस्बैंड के लिए मैं नाश्ता बना रही हूँ क्योंकि वहाँ से आ गए थे हम अपनी कंपनी से। फिर उसके बाद आने के बाद सीधे मैंने यहाँ पर नाश्ता बनाना स्टार्ट कर दिया। तो ये मैं सेवैयाँ बना ले, बना रही हूँ वर्मिसली सेवैयाँ, मीठी वाली, कस्टर्ड वाली। और ये जो कस्टर्ड मैं लेकर आई थी ना मॉल से, जब मैंने आप लोगों को शेयर किया था, कुछ चीज़ें लाई थी, पता है क्या हुआ, मैंने ध्यान ही नहीं दिया कि ये कौन सा फ्लेवर में आया है। तो अभी जब इसको मैं मिक्स कर रही थी ना तो एकदम से खुशबू आई तो ये मैंगो टाइप की खुशबू आई। फिर मैंने कस्टर्ड को दोबारा चेक किया फ्रिज से निकाल कर तो मैंने कहा, मैंने सोचा ये मैंगो फ्लेवर में है, पर इसका भी टेस्ट बहुत अच्छा था, बहुत ही अच्छा लगा था ये सेवैयाँ, बहुत अच्छी लगी थी। नहीं तो वो दूसरा वाला वनीला फ्लेवर का आता है ना तो वो भी अच्छा लगता है, पर ये एकदम न्यू कलर न्यू टेस्ट था मेरे लिए। तो चलो इसको भी ट्राई कर लिया अच्छा लगा ये। और एक स्ट्रॉबेरी का था तो वो भी वो भी अच्छा बनता। उसका मैं सेवैयाँ वगैरह नहीं बनाती हूँ, उसका तो कार्तिक के लिए ज़्यादातर मैं कस्टर्ड ही बनाती हूँ, फ्रूट कस्टर्ड, तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है। सेवैयाँ देखिए बन के तैयार हो गई हैं, तो ये नाश्ता हमारा रेडी हो गया है। थोड़ा बहुत एक आध चम्मच मैं खाऊंगी, बाकी हस्बैंड के लिए है। तो आज का जो वीडियो है मैं इसी के साथ एंड कर रही हूँ। मैं मिलूँगी आप लोगों से अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.